हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अपने एग्जाम जो रिलेटेड है आपका एसएससी से। एसएससी एसआई सीपीओ का एग्जाम है तीन अक्टूबर को हुआ था, नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक, मतलब फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम है ये। और इस शिफ्ट में हम तो देखने वाले हूँ आपके मैथ के क्वेश्चन देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने मैथ के क्वेश्चन को लेकर। बोला कि radius of two cylinder are in ratio four raise to five, their height five is to two, the ratio of their volume. तो वॉल्यूम आपको बताना था, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो पाई तो कांस्टेंट हो जाएगा और हमारे जो क्वेश्चन सोल्व होगा वो आप आर पे और एच पे सोल्व होगा। तो पहले का आर क्या है, चार है, चार का स्क्वायर कर दीजिए और पहले के हाइट क्या है, फाइव है, फाइव से मल्टीप्लाई डिवाइड बाय पहले के दूसरे का रेडियस कितना, फाइव इंटू फाइव है और हाइट कितनी है, टू है। तो आपको इसको सोल्व करना है, टू से फाइव से फाइव गया, टू से आपका ये टू गया, तो आठ बटे पाँच आपका ये क्या आ गया, रेशियो आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। A person cross a nine hundred metre long street in six minute. बोला है कि सिक्स मिनट में नौ सौ मीटर चलना है और किलोमीटर में उस किलोमीटर पर आवर में उसकी स्पीड बतानी है। स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। नौ सौ मीटर है छह मिनट में, हमें क्या बताना है किलोमीटर में, ठीक है। तो किलोमीटर में बताओगे तो आप क्या, पहले तो इसको सेकंड में चेंज करो, नौ, नौ बटे साठ, छह गुना साठ हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा मिनट का, ठीक है। और मल्टीप्लाई करा दो अठारह बटे पाँच से किलोमीटर पर आवर के लिए, ठीक है। तो कट करिए तो छह से आपका तीन हो गया, तीन से आपका ये बीस हो गया, जीरो से जीरो, दो से ये आपका पैंतालीस और पाँच से आपका कितना हो गया नौ। तो नाइन आपका क्या हो गया, राइट आंसर दे दिया, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि तीन गोट और पांच शेप, पांच शीप हैं जो ग्रेज करती हैं फील्ड को चौवन दिन में। How many days six goat and eight sheep graze the same field. तो क्या करोगे आप, तीन गोट और फाइव शीप्स हैं जो कि ग्रेज करते हैं चौवन दिन में, ठीक है। तो यहाँ पर तीन गोट और पांच शीप का रेशियो हम निकालेंगे, तो गोट और शीप से हम क्या निकालेंगे, इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे। तो गोट जो होगी वो पांच होगी, शीप जो होगी थ्री होगी, ठीक है। तो चौवन दिन में कर रहे हैं तो या तो आप फाइव गोट जो है चौवन दिन में खाना खा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप एफिशिएंसी निकाल सकते हो। तो पहले हम देखते हैं सिक्स गोट प्लस में आठ शीप कितने दिन में खाना खाएंगे। तो छह गोट तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ तीन गोट, सिंपल बना देते हैं क्वेश्चन को थोड़ा। तीन गोट फाइव शिप के बराबर है तो छह गोट कितने बराबर हो जाएगी, छह गोट कितने बराबर हो जाएंगे, टेन, डबल कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर टेन शिप प्लस आठ शिप आपने निकालने, तो अठारह शिप का आंसर देना है। ओके, तो आप देखो कि तो यहाँ पर आप क्या देखोगे कि दस, अ, दस शिप हैं जो कितने दिन में कर रहे हैं, चौवन दिन में कर रहे हैं, ठीक है। अब बोला कि अठारह कितने दिन में करेंगे, तो आप देखोगे कि यहाँ से अगर मैं देखूं फाइव शिप, अ, कितने दिन में, तो यहाँ से डबल हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब एक शिप जो होगा ना वो चौवन चौवन गुना दस दिन में फील्ड को कवरेज करेगी, और अठारह शिप का आपसे पूछा है, डिवाइड बाय अठारह कर लीजिए, तो अठारह से कट करोगे तीन, तो तीस आपका राइट आंसर नहीं दे रखा, ठीक है। तो देखते हैं कि क्या गलती की हमने। तो ओके, जो कंडीशन दे रखी है ना वो इस पे दे रखी है कि अगर पांच शिप है वो चौवन दिन में कर रहे हैं, ठीक है, तो एक शिप कितने दिन में करेगी, तो चौवन बटे पांच में करेगी, सॉरी चौवन गुना पांच में करेगी, और अठारह शिप कितने दिन में करेगी, तो अठारह चौवन गुना पांच बटे अठारह, तो अठारह से कट करो तीन, तो तीन पांच पंद्रह आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। सिर्फ एक माइनर सी मिस्टेक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि एक आइटम मार्क एमपी है जो है इतना है और एसपी इतना है, डिस्काउंट वाई परसेंट है, तो वाई की वैल्यू आपको निकालनी है। तो एमपी में से हम क्या करते हैं, एसपी करते हैं, तो यहाँ से डिस्काउंट की वैल्यू आ जाती है, लेकिन इन्होंने परसेंटेज में बोला है, percentage divide by MP into में सौ, ये आपका फॉर्मूला होता है। तो आप देखिए अड़तीस सौ में से चौंतीस सौ, इनका डिफरेंस देखिए, अड़तीस सौ में से पैंतीस सौ गया, कितना हो जाएगा, पाँच सौ, सॉरी तीन सौ, तीन सौ चार का डिफरेंस यहाँ पर आ रहा है, और एमपी इतना है, गुना में सौ कर लीजिए, double zero double zero cut करो, आठ से देखो आठ तीन चौबीस, ठीक है, आठ से सीधा कट गया भाई, आठ से आठ आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक डिसऑनेस्ट डीलर है, अनाउंस करता है selling article twenty two percent loss but user thirty five percent lighter weight. Okay, तो percentage of his profit and loss, भाई देखो बाईस परसेंट, देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं लॉस है और यहाँ पर लाइटर वेट है, तो पहले तो आप देखो यहाँ पर हम सीपी कर देते हैं, एसपी कर देते हैं, ठीक है, बाईस परसेंट लॉस, तो यहाँ पर आप देखोगे फ्रैक्शन बनाओगे तो कितना हो जाएगा यहाँ से ग्यारह बटे पचास, सॉरी हाँ ग्यारह बटे पचास, तो पचास अगर सीपी है तो एसपी बोला कि लॉस में दे रहा हूँ तो ग्यारह लॉस में करेगा, उनतालीस आ जाएगा। अब बोला कि पैंतीस परसेंट वेट लाइटर है तो पैंतीस परसेंट का फ्रैक्शन आप निकालोगे तो ये आ जाएगा क्या बोला, अगर वो बीस में से कितना वेट कम दे रहा है, तेरह कम दे रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ का सीपी जो एस सी पी यहाँ हो जाएगा और एस पी आपका ये हो जाएगा, तो तेरह बीस, क्योंकि वो क्या दे रहा है, तेरह दे रहा है बीस की जगह पर, ठीक है। तो इसको सोल्व करना, तेरह एकम तेरह, तेरह तीन बीस, जीरो से जीरो कटा तो पाँच से तीन आपका राइट आंसर दिया। तो भाई तीन नहीं आएगा, ये दो भी तो है नीचे, छह आएगा, ठीक है। बोला कि प्रॉफिट कितने का, वन का, कितने पे फाइव, तो इंटू में सौ करोगे तो परसेंटेज आ जाएगा, तो बीस परसेंट आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि what is the total number of children in area P and Q together, P and Q, P and Q number of children, तो ट्वेंटी परसेंट इसका है, ट्वेंटी परसेंट एक हजार का, तो ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, दो हजार आ जाएगा, एक दस हजार का, तीस परसेंट दो हजार का, तो दस बीस हजार का, बीस हजार का तीस परसेंट आप निकालोगे तो एक पे दो, दो हजार, तो यहाँ से छह हजार आ जाएगा। टोटल पूछा इन दोनों का ऐड कर लीजिए तो आठ हजार आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं भाई। बोला कि थीटा अगर एक्यूट एंगल है तो साइन थीटा और कोसेक थीटा इतना दे रखा है, तो साइन स्क्वायर, साइन की पावर फाइव थीटा और कोस, कोसेक की पावर फाइव थीटा कितना होगा। अगर मैं इसको कह दूं कि थीटा क्या है, नाइन्टी डिग्री से, नाइन्टी डिग्री से कम है, सॉरी एक्यूट एंगल है, ओके। तो एक्यूट एंगल कहाँ पर हो सकता है, एक नाइन्टी डिग्री पर तो हो जाएगा, और ये सारे दोनों क्या होंगे, एक्यूट एंगल होंगे। तो मैं कहता हूं कि अगर इसकी वैल्यू वन है तो क्यों नाइन्टी मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी अगर नाइन्टी मानोगे तो ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, तो दोनों की वैल्यू कितनी आ गई, दो। सेम यहाँ पर नाइन्टी मान लेते हैं, यहाँ पर नाइन्टी, तो ये वन ये वन दोनों को ऐड कर दीजिए, टू आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि सेंट्रल एंगल बताना corresponding to expenditure spend on education, education का, ठीक है, और इन गिवन फिगर, तो एजुकेशन का आपको बताना, तो एजुकेशन का यहाँ पर फाइव फोर टू फाइव लिखा हुआ, five four two five angle बताना, टोटल सम करना पड़ेगा भाई यहाँ से, पच्चीस पचास पच्चीस सौ हो गया, सौ और दो सौ, दो सौ जीरो जीरो दो हासिल, चार और चार आठ और एक नौ और पाँच चौदह, चौदह और चार अठारह, अठारह और दो बीस, ओके, दो सात और पाँच सात और पाँच बारह और छः अठारह, अठारह और सात पच्चीस, पच्चीस और छः इकतीस और चार चौंतीस पैंतीस गुना में तीन सौ साठ, ठीक है। तो करिए कट, जीरो से जीरो हो जाएगा। तो आप देखोगे तो भाई आपको इसको सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो कर लेते हैं थोड़ा सोल्व। सात से चला जाएगा, सात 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 उनचास, पाँच दो तीन, हाँ सात से चला जाएगा, सात सात उनचास, पाँच दो सात सात उनचास, तीन पाँच पाँच, पैंतीस से पाँच सौ पे गया, ठीक है। और फिर पाँच से कट करोगे सौ, पाँच से कट करोगे तो आपका कितना आ जाएगा ये, पाँच एकम पाँच, एक दो सात पाँच पच्चीस, दो पाँच पापा पच्चीस, ठीक है। और भी कट होगा, पाँच से और करके देख लीजिए, इकतीस, पाँच से कट करोगे तो बीस, दो से कट करोगे तो ये आपका दस दे देगा, और दो से कट करोगे तो ये आपका अठारह दे देगा, ठीक है। अठारह कम अठारह, इकतीस गुना अठारह मल्टीप्लाई कर रहा हूँ भाई, अठारह तीन चौवन, चौवन और एक पचपन बटे दस, तो पॉइंट लगा दीजिए, पचपन पॉइंट आठ आपका राइट आंसर दे देगा, तो पचपन पॉइंट आपका ठीक है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इवेलुएट करना, तो डेसिमल से डेसिमल क्योंकि सेम डिजिट पर है, तो यहाँ पर आपका फोर बाई फाइव आया इंटू तीन तीन नौ, नौ बटे नौ और दस, दस बटे तीन माइनस दो दो चार और एक पाँच बटे दो divide by one by two, off का मतलब चार और एक पाँच बटे चार, ठीक है। नीचे क्या दे रखा है, नीचे क्या दे रखा है, वन बाई थ्री प्लस में वन बाई फाइव और वन बाई नाइन। तो बस इसको आपने सोल्व करना है, तो सोल्व करिए। तो फोर बाई फाइव इंटू ये आपका छः, एलसीएम लोगे तो छः आ जाएगा, और बीस माइनस पंद्रह पाँच बटे छः, और पहले इसको सोल्व कर लीजिए, यहाँ पहले सोल्व होगा क्योंकि ऑफ दे रखा है, ठीक है। तो पाँच पाँच नीचे आ जाएगा, उल्टा करेंगे तो, और आठ ऊपर चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं वन बाई थ्री प्लस में वन बाई फोर्टी फाइव, तो भाई सोल्व करिए, पाँच से पाँच कटेगा और छः छः तीन और चार, तो ऊपर तो कितना आ गया सोलह बटे पंद्रह, नीचे कितना आ जाएगा पैंतालीस एलसीएम लोगे और पंद्रह पंद्रह और एक सोलह, ठीक है। तो कर दीजिए सोल, सोलह बटे पंद्रह गुना पैंतालीस बटे सोलह, सोलह से सोलह कटा पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तीन, तो तीन आपका राइट आंसर दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, बोला कि tan A is equal to four by three, तो ए की वैल्यू हमें साइन ए हमें निकालना है। तो ये आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये आपका बेस हो जाएगा, और यहाँ से ट्रिपलेट यूज करोगे तो आई हाइपोटेनिस फाइव आ जाएगा। तो साइन ए कितना हो जाएगा, पी अपॉन एच हो जाएगा। पी की वैल्यू कितनी है चार, और बेस की वैल्यू सॉरी एच की वैल्यू कितनी है पाँच, चार बटे पाँच आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला कि एलसीएम निकालना है इन सभी का, तो इन सभी को एलसीएम निकाले तो एक ऐसा ऑप्शन चूज करो जो इन सबसे डिवाइड कर जाए। तो ये तो क्या होगा, तीन गुना पाँच होगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, तीन गुना आठ होगा। ये आपका क्या होगा, पाँच गुना सात होगा, ठीक है। यहाँ पर हम देख रहे हैं। और ये कितना होगा, तीन गुना अठारह होगा। तो आपने क्या निकालना है, तो तीन गुना तीन तो सभी का ले लिया हमने, अब क्या बचा वो ले लो, पाँच गुना आठ गुना सात गुना अठारह। आपने इसको सोल्व करना है और हर एक से चेक करना। तो यहाँ पर अठारह दिखाई दे रहा है, अठारह की डिवाइड किससे होता है, नौ से, तो डिजिट का सम नौ होना चाहिए, देख लो नौ से डिवाइड होना चाहिए। पाँच और छह ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह, ये भी होगा ये भी होगा, सारे अपोजिट एक दूसरे का अपोजिट दे रखे हैं। तो भाई अब क्या देखें, तो ये चार चार से डिवाइड हो रहा है, चार का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि लास्ट के दो डिजिट जो होने चाहिए वो चार से डिवाइड होना चाहिए। तो चार से क्यों सीधा आठ से कर लो, तो ये तीनों डिजिट आपके आठ से डिवाइड होनी चाहिए। ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये आपको आ जाएगा, ठीक है, चेक कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर रहे हैं। क्या बोला, what is the total number of graduate who appear for CS both CS ES together in year 2020, twenty में ग्रेजुएट आउट ऑफ टोटल क्या निकाला, टोटल नंबर ऑफ ग्रेजुएट वो अपीयर, वो अपीयर, ठीक है, वो अपीयर, ओके। बस इन दोनों का सम कर लीजिए, 122 और 135 का, 120 और 135 का 5 5 और 2, 255 आपका राइट आंसर दे देगा। क्या निकालना भाई, टोटल नंबर वो अपीयर फॉर बोथ, सॉरी भाई ये तो कैंडिडेट निकाल दिए मैंने, यहाँ पर कैंडिडेट है, यहाँ पर है अपीयर ग्रेजुएट वाले, ठीक है। तो 120 का 80% अगर आप निकालोगे, 120 का 80% क्या होता है, 120 का 80% आप निकालोगे तो छियानवे आ जाएगा, ठीक है। 135 का 78% अगर निकालोगे तो कितना आ जाएगा, तो चेक करो भाई कितना आएगा। तो पाँच से कट गया दो सात, पाँच से कट गया बीस दस, और ये आपका थर्टी नाइन। तो सोल्व करिए भाई उसको, नौ तो भाई सत्ताईस गुना उनतालीस को अगर आप सोल्व करोगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आपका आएगा एक सौ पाँच और तीन बटे दस। तो यहाँ से one zero five point three आपका राइट आंसर देगा। तो वन अब इनका और इसका कैलकुलेशन आपने निकालना, तो एक सौ पाँच पॉइंट तीन छियानवे, तो यहाँ से तीन पॉइंट एक जीरो दो, दो सौ एक पॉइंट तीन के मल्टीपल में आना चाहिए। तो एक ही ऑप्शन आपका ऐसा है दो सौ एक पॉइंट थ्री के मल्टीपल ये देगा और ये आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ बच्चे जो है ना वो हजारों में है, कहाँ पर है, थाउजेंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि let the speed of boat in still water be इतना है, तो x की वैल्यू यहाँ पर सत्रह दे रखी है, सत्रह kilometre per hour. Speed of stream y की वैल्यू इसने दे रखी है पाँच किलोमीटर पर आवर। तो हमें क्या बताना है, डाउन स्ट्रीम में निकालना है, तो डाउन स्ट्रीम क्या होता है, x plus Y होता है, ठीक है। ओके, तो बस ये आपकी स्पीड आ जाएगी। तो एक सौ दस डिस्टेंस है अपॉन में स्पीड नीचे कर दो, स्पीड क्या होगा सत्रह प्लस पाँच, तो एक सौ दस बटे बाईस, बाईस से कट करोगे तो ये आपका पाँच आ जाएगा, पाँच आपका राइट आंसर दे देगा टाइम के लिए। बोला कि एक नंबर, एक नंबर इंक्रीज किया गया दस परसेंट, then increase sorry हाँ फिर से इंक्रीज किया बीस percent, the number so obtained is how now decrease by twelve percent, ठीक है। नेट इंक्रीज और डिक्रीज परसेंटेज हमें बताना है ओरिजिनल नंबर से। मान लो पहले सौ था, ठीक है, पहले इंक्रीज किया टेन परसेंट तो एक सौ दस हो गया, ठीक है। अब इंक्रीज किया, इंक्रीज किया ट्वेंटी परसेंट, तो भाई बीस परसेंट इंक्रीज कर दिया तो एक सौ दस का बीस परसेंट कितना होगा, एक सौ बत्तीस ऐड हो जाएगा। तो एक सौ बत्तीस अब जो नंबर आया है उसको डिक्रीज किया बारह परसेंट से, तो माइनस बारह परसेंट कर दो, तो एक सौ बत्तीस का बारह परसेंट कितना हो जाएगा भाई, ये आपका लगभग सोलह या पंद्रह पॉइंट समथिंग जाएगा जो, ठीक है। तो ये आपसे यहाँ से आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, एक सौ सोलह पॉइंट सोलह आ जाएगा, एक सौ सोलह पॉइंट सोलह अगर आप इसको सोल्व करोगे तो बोला कि how net increase, अभी भी पहले कितना था सौ था, अब कितना एक सौ सोलह है, तो अभी भी इंक्रीज हो रहा तो डिक्रीज का कोई चांस ही नहीं है। ओके, तो कितना इंक्रीज हो रहा है, सौ से एक सौ सोलह पॉइंट सोलह का डिफरेंस चेक करिए, सोलह पॉइंट सोलह आपका राइट आंसर दे देगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। बोला कि गिवन ग्राफ दे रखा आपके पास, बोला कि इन विच ये their maximum percentage increase in the export of apple of that previous year. बोला कि पिछले साल की अपेक्षा सबसे ज्यादा इंक्रीज कहाँ आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप चेक करिए 1.3 का डिफरेंस है, यहाँ पर कितने का डिफरेंस है, यहाँ पर भी आई थिंक 1.3 का डिफरेंस है। यहाँ पर चेक करिए कितना हो गया, 1.2.1 हो गया। और यहाँ पर आप चेक करिए कितना हो गया, 0.9 हो गया, ठीक है। ये तो डिक्रीज हो, यहाँ तो डिक्रीज हुआ तो इसका हमें कोई लेना देना नहीं है। और यहाँ पर चेक कर लीजिए कितना हो गया, ये आपका 9.1 हो गया, ठीक है। तो अगर मैं इंक्रीजिंग की बात करें पिछले साल के अकॉर्डिंग, तो यहाँ से कितना इंक्रीज हो रहा है, तो 19, यहाँ से 5 परसेंटेज यहाँ आ रहा है, यहाँ पर कितना आ रहा है ये आपके, तो अप्रोक्स 4% होगा, ठीक है, क्योंकि 21 का 4 कितना होता है, 8.4 होता है, राइट। और यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर भी 5% होगा, यहाँ पर भी 5% होगा, ठीक है। तो आपसे क्या पूछा है कि मैक्सिमम परसेंटेज कहाँ हो सकता है, तो देखिए 2005, अरे इसको तो सोल्व ही नहीं किया, यहाँ पर कितना हो गया, 11% हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा फर्क दिखाई दे रहा है, सॉरी यहाँ पर 9% के अप्रोक्स यहाँ पर आंसर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर दे देगा। कितना है, 2005, ठीक है। तो भाई 2005 का ये ज्यादा है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। तो क्या बोला इसने, what is the percentage increase during 2020 से 2021, 2018 से 19 इन एजुकेशन आउटले। तो एजुकेशन आउटले में बताना है 2020 2021 ये वाला आउटले 8200 का, ठीक है, और 18 19 8 साल का, ठीक है। तो देखो डिफरेंस कितने का है, 200 का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये 200 का डिफरेंस है, तो यहाँ किस पे है, दो हजार अठारह उन्नीस पे, क्योंकि ओवर बोला गया है तो इस समय लेना, तो 18 19 का कितना 8000 है, और गुना में 100 कर दीजिए, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गई, तो दो दूनी सोलह होता है, दो पॉइंट से चालीस होता है, 2.5% आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं।
बोला कि the first shirt is sold at twice the selling price of second shirt. Okay, first shirt is sold at 8% profit and second shirt is sold 3% loss. तो overall percentage profit on the shirt हमें बताना है। तो देखो भाई, फर्स्ट शर्ट को 8% प्रॉफिट में बेचा है तो ठीक है, और सेकंड शर्ट को 3% लॉस में बेचा है। तो मैं क्या करता हूँ, एक को एक्स मान लेता हूँ पहले शर्ट को, दूसरे को वाई। तो 8% प्रॉफिट में बेचा तो इसका मतलब 108 हो गया, तो ये आपका एसपी बन गया। और इसका ये एक्स वाई जो है अपना सीपी है और 108 और ये प्रॉफिट के साथ लॉस सतानवे परसेंट है, तो ये रेशियो देगा क्या, ट्वाइस। फर्स्ट शर्ट को हमने कितने बेचा, 2 का बेचा, जितने की एक सेकंड शर्ट बिकी है, ठीक है, डबल में मतलब ये रेशियो आपका दे दिया। तो 2 से कट करोगे तो ये 54 आ गया। तो एक्स और वाई का सीपी, आपका सीपी अगर काउंट करो तो सतानवे बटे कितना आया, 54 आया। एक्स सतानवे है, वाई 54 है, ठीक है। तो अब हमें देखना प्रॉफिट और लॉस का, तो 8% प्रॉफिट, तो ये अपना सीपी आया है, ठीक है। और इस सीपी के अकॉर्डिंग हम क्या चेक कर रहे हैं, तो भाई देखियो आप क्या हो गया। तो ये तो कितना आया था सतानवे, ये आपका 54 आया था। तो इसका 8% अगर आप निकालोगे, 8% कितना होता है, इसका 8% आपका होता है seven point seven six, seven point seven six, और इसका 3% कितना हो जाएगा, ये प्लस है तो नीचे माइनस प्रॉफिट, क्योंकि दूसरे में लॉस है। तो ये तो हमने सीपी निकाला है। अब आपका क्या है, प्रॉफिट और लॉस हम फाइंड आउट कर रहे हैं। तो 3% का लॉस है तो 1.62 का यहाँ पर आपको लॉस दिखाई देगा। टोटल ओवरऑल प्रॉफिट, ऊपर प्रॉफिट है नीचे लॉस है, तो प्रॉफिट 6.14 आपको यहाँ पर, सॉरी वन पॉइंट सिक्स, आठ, अठारह तो छप्पन, ये तो ठीक है, तीन चौक बारह, ये भी ठीक है, तो 4 आया यहाँ, ठीक है। तो भाई 6.14 का प्रॉफिट है। टोटल कितना है ओवरऑल, तो ओवरऑल सीपी देख लीजिए आप कितना है, 151 है, सतानवे प्लस एक सौ चौवन करोगे तो 151 गुना 100 आपने करना है। तो 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये डेसिमल हट जाएगा, तो 15 से कट करो, 15 चौक चार पॉइंट, ये आपका कितना हो जाएगा, 604 हो जाएगा, 604 10 तो 0, तो 4.0 समथिंग जाएगा। तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन बचा वो आपका राइट है, बाकी खुद ट्राई करने की कोशिश करें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एरिया ऑफ टू ट्रायंगल दे रखा है 4 और इस टू थ्री में, इनकी हाइट का रेशियो दे रखा है 6 और इस टू फाइव में, तो इनके बेस का रेशियो आपको बताना है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना होता है आपको पता होगा, one by two base into height होता है। तो वन बाई टू को तो हम कट कर देंगे क्योंकि ये कांस्टेंट रहेगा। तो यहाँ पर हमें बेस निकालना है, तो रेशियो ऑफ तो पहले रेशियो एरिया का रख लेते हैं, is equal to B into H, B one into H one कितना दे रखा है छः, और B two into H two कितना दे रखा फाइव। तो आपने बस इसको सोल्व करना है, दो से कट करो दो, दो से कट करो तीन, तो ये आपका कितना आ जाएगा। तो कर लो भाई बेस वन बेस टू का रेशियो, तो पाँच को ऊपर ले जाएंगे दस और तीन को नीचे लाएंगे नौ, तो ये आपका बी वन बी टू का क्या आया, रेशियो आया। ओके, आसान क्वेश्चन दे रखे हैं आज के इस वीडियो में, इस एग्जाम में। तो largest number of four digit बताना जो सत्रह और छत्तीस से डिवाइड हो जाए। तो सबसे पहले आप छत्तीस से डिवाइड करने की कोशिश करिए, आपका कैसे होता है, नौ और फोर से होता है। तो नौ और फोर से होगा तो इसका मतलब नौ की टेबल में होगा, नौ की टेबल क्या कहते हैं, सभी डिजिट का सम नौ से डिवाइड होना चाहिए। पाँच और छः ग्यारह, सात अठारह हो जाएगा भाई, हो जाएगा। आठ और पाँच, आठ और छः चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस, ये भी हो जाएगा। आ, एक मिनट एक मिनट, आठ और पाँच तेरह, तेरह और छः उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस हो जाएगा। सारे हो रहे हैं भाई। अब फोर से डिवाइड करके देख लो, तो ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, सारे डिवाइड हो रहे हैं। तो सत्रह से अब आपको डिवाइड करना पड़ेगा, तो सत्रह का कोई डिविजिबिलिटी रूल नहीं है, तो सत्रह से आपको डिवाइड करके देखना पड़ेगा। तो ये प्रैक्टिस खुद करिए और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो भाई बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन दिया गया है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जो कि सर्कल के अंदर है, एस कोई पॉइंट है क्यू आर पर और half of P S Q में बताना। चलो पहले सर्कल बना लेते हैं और इसके अंदर एक ट्रायंगल पुट कर लेते हैं जिसकी सारी साइड क्या हो, इक्वल हो। तो ये साइड ये साइड इक्वल हो जाएंगे, तो ये एंगल सिक्सटी का हो जाएगा, ये एंगल सिक्सटी का हो जाएगा, ये एंगल सिक्सटी का हो जाएगा। तो आपसे क्या पूछा है, पी एस एक सेंटर पर आर्क है, तो पहले पी क्यू आर, तो एक आर्क है, आर्क एस है, ये एस हमने ले लिया। तो हमें क्या निकालना है, पी एस क्यू निकालना है, पी एस क्यू का हाफ निकालना है। तो अगर आप यहाँ से एक चीज आपको प्रॉपर्टी पता होगी कि जो दो पॉइंट से अगर सर, सर्कल के हम किसी भी दो पॉइंट से किसी लाइन को ले जाएं तो सारे एंगल क्या करती है, सेम देती है। तो ये सिक्सटी है तो इसका मतलब ये भी कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। तो angle P Q P, angle P S Q, angle P S Q कितना है, सिक्सटी, ठीक है। तो इसका आधा पूछ सका तो आधा आपका हो जाएगा तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखो एक अलजेब्रा का क्वेश्चन है, तो ये आपका क्या दे रहा है, तो यहाँ पर आप x मतलब एलसीएम लोगे तो एक्स वाई और x square plus y square is equal to one, तो ये आपका क्या बना देगा, x square plus y square is equal to x y बना देगा, ठीक है। और ये आपकी कंडीशन दे रखी है और साथ में आपको इसे ये पूछा है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है कि x plus y, x square plus y square minus x y. तो देखो सिंपल सा हमने वैल्यू पुट करने की जरूरत भी नहीं है, यहाँ पर आप वैल्यू पुट यानी कि एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की वैल्यू पुट करिए तो एक्स प्लस वाई और यहाँ पर एक्स वाई पुट करोगे माइनस एक्स वाई, ये कट जाएंगे तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, जीरो की गुना जीरो होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। हाइट ऑफ कॉन दे रखी सात और डायमीटर ऑफ सर्कुलर बेस इतना दे रखा, तो रेडियस कितनी हो जाएगी छह, और इसका वॉल्यूम हम बताना है कॉन का, तो कॉन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi r square h होता है, ठीक है। तो देख लीजिए, तो पाई, पाई मतलब बाईस बटे सात, बाईस को चेक करोगे तो ग्यारह और गुना दो, तो ग्यारह का मल्टीपल देखिए, ग्यारह का मल्टीपल क्या करता है, अल्टरनेट लेटर अल्टरनेट डिजिट का सम करोगे उनका डिफरेंस करोगे तो जीरो या ग्यारह के टेबल में आना चाहिए। तो दो और चार छः, छः में से पाँच गया एक नहीं होगा, दो और चार छः, छः में से आठ गया दो, ये भी नहीं करेगा, दो और चार छः, छः में से छः गया जीरो, ये हो जाएगा, दो और चार छः, छः में से सात गया एक, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन आपको बचा, बाकी मैंने आपको फॉर्मूला बता दिया, वैल्यू पुट करिए आंसर निकालिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि ए बी सी किसी काम को बीस तीस साठ दिन में करते हैं। ए अगर अकेला डेली करे और तीसरे दिन बी और सी उसको आल्सो वर्क विद, ठीक है, बी और सी मिलके काम करे तो how many days कितना काम लगेगा टोटल करने में। तो टोटल वर्क निकालिए ए बी सी बीस तीस साठ, तो टोटल काम आ गया आपका साठ। एलसीएम लिया तो बीस तीस साठ होता है, तीस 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 दूनी साठ, साठ एकम साठ। तो बोला कि ए अकेला काम करेगा पहले दिन तो तीन, दूसरे दिन भी तीन, अब तीसरे दिन क्या हुआ, बी और सी दोनों मिल गए, तो बी और सी दोनों मिल गए तो पहले तो बी कर रहा है, फिर टू करेगा, फिर वन करेगा, तो यहाँ पर तीन दिन आपके काउंट हो गए, यहाँ टोटल तीन दिन आ गए, ठीक है, तीन दिन। तो टोटल काम कितना हुआ, तीन तीन छह, छह और नौ, नौ और तीन बारह, टोटल काम आपका हुआ बारह, ठीक है। तो तीन दिन में कितना काम हो रहा है, बारह काम हो रहा है, तो आपने कितना पहुंचाना, साठ तक। तो गुना पांच करोगे तो ये साठ काम टोटल हो जाएगा, इधर भी पांच गुना कर दो, कितना हो जाएगा आपका पंद्रह, पंद्रह दिन में ये साठ काम कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्या बोला, find the ratio of tourist from country A coming in March and April. March A का बताना ना, ए का तीन है, अप्रैल अप्रैल का आठ। तो रेशियो ऑफ टूरिस्ट मार्च में ग्रीन लाइन है बीस परसेंट और अप्रैल में ट्वेंटी फाइव परसेंट है, और टोटल कितने हैं साठ हजार। तो सौ परसेंट की वैल्यू यहाँ पर आपको साठ हजार दी गई है, तो बीस परसेंट की आप वैल्यू निकाली, divide by divide by five, तो यहाँ से बारह बारह हजार आपका बीस परसेंट बन गया, और पच्चीस परसेंट कितना बन जाएगा भाई इसका, चार से डिवाइड करो तो पंद्रह हजार। तो अब आपने क्या निकालना है, ये तो मार्च का ही है, अप्रैल का, तो ए और बी का रेशियो दे रखा, तो ए आपने निकालना, गुना में तीन बटे पाँच इसके साथ करिए और गुना में आठ बटे पंद्रह इसके साथ करिए, तो ऊपर से कितना आ जाएगा, पाँच दूनी पाँच चौक सात, बहत्तर सौ ऊपर से आ जाएगा, नीचे नीचे से आठ हजार आ जाएगा। तो बस रेशियो फाइंड आउट करना है, डबल जीरो से डबल जीरो, आठ से कट करो नौ, आठ से कट करो दस, नौ रेशियो दस आपका राइट आंसर दे देगा। क्या बोला ग्यारह, अच्छा सोल्व करना है तो ये ग्यारह का स्क्वायर हो गया, ग्यारह डिवाइड बाई ग्यारह, तो ये तो आपका वन बना देगा, ठीक। और ये आपका एक सौ इक्कीस, यहाँ पर एक सौ इक्कीस प्लस का प्लस का ग्यारह प्लस का एक सौ इक्कीस माइनस ग्यारह माइनस का एक सौ इक्कीस, ये कट गया, ग्यारह से ग्यारह कट गया, ये कट गया, तो बचा क्या एक, एक आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला कि एक आदमी बहत्तर परसेंट सैलरी स्पेंड करता है और सेव करता है इतने, तो दस परसेंट उसकी एनुअल सैलरी का दस परसेंट आपको बताना है कितना होगा। तो बहत्तर परसेंट खर्च करता है तो कितना बचाता है, अट्ठाईस परसेंट बचाता है। अट्ठाईस परसेंट की वैल्यू इसने सत्तावन चालीस दी गई है, ठीक है। तो देखिए कितना होगा, तो कितने से मल्टीप्लाई किया होगा, दो और दो और दो सौ पाँच से मल्टीप्लाई किया होगा इसने, दो सौ पाँच से मल्टीप्लाई किया, बोला कि दस परसेंट हमें चाहिए, तो आपने यहाँ का दस परसेंट चाहिए। एक मिनट, सात से कट कर लेते हैं, सात चौक अट्ठाईस और सात सात तो आठ छप्पन और सात दूनी जीरो, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, दो सौ पाँच आ गई, ठीक है। आपने कितने निकालने, दस परसेंट निकालना है, तो दस परसेंट करोगे तो ये बीस पचास आ गया। अब आपने निकालनी है एनुअल सैलरी। एनुअल का मतलब क्या होगा, मल्टीप्लाई बारह से कर दी थी, ये आपकी एक महीने की थी। अब बारह से मल्टीप्लाई करो तो बारह पंजे साठ, बारह दूनी चौबीस, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। पॉपुलेशन ऑफ सिटी दिया गया है, इंक्रीज किया पंद्रह परसेंट पर एनम से, तो दो साल पहले कितनी थी, तो हमें दो साल पहले की निकालनी है। तो टोटल पॉपुलेशन इतनी है, तीन पाँच दो तीन एक चार, और पंद्रह परसेंट इंक्रीज किया है तो दो साल पहले की हमने निकालनी है, तो दो साल पहले की निकालो तो सौ बटे पिचासी हो जाएगा, गुना में सौ बटे पिचासी हो जाएगा। सॉरी, इंक्रीज किया तो एक सौ पंद्रह होगा भाई। तो आपको इसको सॉल्व करना है, करिए। ये कितने बजे आएगा, पाँच से कट करो ये आपका कितना हो जाएगा बीस, पाँच से कट करोगे तो ये आपका तेईस हो जाएगा, ठीक है। और तेईस से कट करके देख लेते हैं तो तेईस से कम तेईस होता है, कितना बचा एक सौ बाईस, और तेईस छिक्के, तेईस छिक्के तो ज्यादा हो जाएगा, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, कितना बचा सात तीन, और तेईस दिए उनहत्तर, चार एक, तेईस दूनी छियालीस, तेईस से कम तेईस, अठारह और चार एक सौ चौरासी, तेईस आठ चला जाएगा कंप्लीट, ठीक है। सेम यहाँ पर बीस से कट करोगे चार और बीस से कट करोगे तेईस, तेईस से फिर कट करो इसको एक सौ तिरपन है तो तेईस साते नहीं जाएगा, तेईस छिक्के एक सौ बत्तीस, ओके तेईस छिक्के एक सौ बत्तीस और आपका कितना चला जाएगा ये आपका एक सौ बत्तीस, दो एक एक, तो, तो ये आपका नौ पे चला गया दो सौ सात, दो सौ सात माइनस किया तो एक सौ अड़तालीस बचा, तो एक सौ अड़तालीस में बचाएगा अब छिक्के पे, ठीक है, सॉरी कितना था भाई पंद्रह तीन सौ अठारह था ना ये, तो तेईस छिक्के आपका होता है एक सौ अड़तीस, ठीक है। तो पंद्रह और एक, तेईस छिक्के अड़तीस, एक सौ अड़तीस, तो तेरह और आठ, एक सौ अड़तीस, तेईस छिक्के एक सौ अड़तीस, ठीक है। तो छह सौ छियासठ गुना चार सौ आपने करना है तो कितना दे देगा, जीरो, चार छः चौबीस, चार छः चौबीस और दो, चार छः चौबीस और दो छब्बीस सौ, ये आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। बोला कि एक टूरिस्ट वैन है, ट्रेवल कर रही है डिस्टेंस पैंतीस किलोमीटर देहरादून से मसूरी, एवरेज स्पीड है छत्तीस और रिटर्न कर रही है साठ की स्पीड से, तो एवरेज स्पीड आपने निकालनी है। तो अप्रोक्सीमेट लगाना तो मतलब पॉइंट में आंसर आएगा, हमें पॉइंट नहीं लेना। तो छत्तीस, टोटल डिस्टेंस कितनी है पैंतीस। अच्छा एवरेज स्पीड निकालनी तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला सीधा साधा है, दो गुना छत्तीस गुना साठ अपॉन में छत्तीस प्लस साठ आप कर दोगे आंसर आ जाएगा। तो दो गुना छत्तीस गुना साठ कितना आ जाएगा नीचे छह और तीन नौ छियानवे, दो से कट करो कितना आ जाएगा अड़तालीस, बारह से कट करो तीन, बारह से चार, चार से आपका कितना आ जाएगा पंद्रह, और पंद्रह तीन पैंतालीस आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। बोला कि एच एफ एल सी एम इतना दिया गया पाँच और एक सौ पचहत्तर, तो रेशियो दे रखा दो नंबर का इतना, तो लार्जर नंबर लार्जर बताना है, ठीक है, कितना है। तो भाई देखो तो पाँच गुना एक सौ पचहत्तर क्या होता है, दो नंबर की मल्टीप्लाई होता है, five x into seven x होता है। तो फाइव से फाइव कट गया तो सेवन से आपका ये कितना कट जाएगा, तो सेवन, तो सात, सात दूनी सात पाँच पच्चीस, पच्चीस क्या है एक्स स्क्वायर है, और एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी पाँच आ जाएगी, ठीक है। तो बड़ा नंबर चाहिए सात, सात के साथ पाँच की मल्टीप्लाई कर दो पैंतीस। अगर आपको टाइम बचाना तो सात से सभी डिवाइड करके देख लो, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, एक ही ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रोडक्ट ऑफ दो नंबर दे रखा है और एचसीएफ इतना दे रखा है, क्या एलसीएम निकालना है। तो प्रोडक्ट ऑफ दो नंबर क्या होता है, इनके प्रोडक्ट ऑफ एचसीएफ और एलसीएम का होता है। तो एलसीएम एक्स मान ले तो ग्यारह से कट करो, ग्यारह ठीक है, ग्यारह या आपका ग्यारह ठीक है, ठीक है, छियासठ आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। बोला कि एक ट्रैक मूव करता है कांस्टेंट स्पीड तीस की और एक किलोमीटर के लिए पैंतालीस करता है नेक्स्ट किलोमीटर के लिए, तो एवरेज स्पीड आपको निकालनी है। टोटल डिस्टेंस कितने कवर कर दी दो, तो ठीक है, सेम डिस्टेंस कवर की है तो इसका मतलब हम क्या कर सकते हैं, इसको रिटर्न में ला सकते हैं। तो रिटर्न में लाने के लिए वही फॉर्मूला जस्ट ऊपर करवाया था, दोनों स्पीड की मल्टीप्लाई के साथ दो की मल्टीप्लाई और दोनों का प्लस कर दीजिए तो आपका आंसर दे देगा दो गुना तो पाँच से कट करो, पंद्रह से कट करता हूँ, पंद्रह पाँच पंद्रह पाँच से आप कट कट होगा नौ, तो चार चार निम छत्तीस आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर सकते हैं। बोला कि पी क्यू आर वर्किंग कर रहे हैं अकेले अकेले किसी काम को छत्तीस, अड़तालीस और एक सौ चौवालीस दिन में। पी क्यू आर स्टार्ट कर रहे हैं काम को करने में। P leave the job twelve days before come, okay. Q आठ दिन पहले छोड़ छोड़ देता, काम को कंप्लीट होने से पहले छोड़ देते हैं। आर बिगनिंग से एंड तक उस काम को करता है, तो टोटल नंबर ऑफ डेज हमें पता नहीं है कितने होंगे। चलो भाई पी क्यू आर अलग अलग काम कर रहे हैं छत्तीस, अड़तालीस और एक सौ चौवालीस दिन के लिए। टोटल एलसीएम आप निकालो, तो इसको मैं एक सौ चौवालीस से मान लेता हूँ, तो छत्तीस चौक एक सौ चौवालीस होता है, अड़तालीस तीन एक सौ चौवालीस होता है और एक सौ चौवालीस में एक सौ चौवालीस होता है। अब बोला है कि पी ने बारह दिन पहले काम छोड़ा, क्यू ने आठ दिन पहले छोड़ा। अगर मैं कह दूं कि अगर ये काम छोड़ते नहीं तो क्या होता, तो देखो, तो सभी मिलकर काम करते तो एक बार आप देख लीजिए सभी मिलकर कितना काम कर रहे हैं, चार तीन सात और एक आठ, आठ काम कर रहे हैं, ठीक है, राइट। लेकिन ये काम कितना कर रहे हैं, एक सौ चौवालीस तो पूरा करेंगे, साथ में साथ में पी का बारह दिन का और जोड़ दो, पी का बारह दिन का अगर आप जोड़ोगे तो पी का बारह दिन पुनः बारह अड़तालीस काम ये हो गया, प्लस में क्यू आठ दिन, आठ दिन पहले छोड़ के जाने वाला था तो आठ का ये काम जोड़ दो, आठ तीन चौबीस। तो भाई सोल्व करिए, चार और चार आठ, आठ सोलह हो जाएगा, दो और चार छह और चार दस और एक ग्यारह, दो बटे आठ, आठ से कट करो, आठ दूनी सोलह, आठ पाँच आठ तो सात तो छप्पन हो जाएगा, तो सत्ताईस दिन आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। यहाँ पर हमने कुछ नहीं किया, जो काम छोड़ के जाने वाले थे उनको लगा दिया और वहां से एक्स्ट्रा काम हमने निकाला है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि ए और बी मिलके ए प्लस बी दस है, ए बी छह है, तो हमें ये निकालना है। तो यहाँ से आप सोल्व कैसे करोगे, तो यहाँ पर मुझे A plus B, A square plus B square minus A B दिखाई दे रहा है, ओके। और और इसके अलावा जो फॉर्मूला यूज करूंगा ए प्लस बी का whole square, A plus B को कॉमन लूंगा तो अंदर क्या रखूंगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में थ्री ए बी आपका अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम फॉर्मूला पुट कर लेते हैं, बाकी सॉल्व करने की जरूरत नहीं। दस गुना और दस का स्क्वायर माइनस तीन गुना छः, तो ये सौ हो जाएगा, तो तीन से अठारह, सौ माइनस अठारह, तो दस गुना सौ में से अठारह गया बी अस्सी, तो आपका आठ सौ बीस राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। बोला कि cos theta minus sine theta इतना है, तो cos theta plus sine theta आपको बताना है। तो साइन थीटा को इधर भेजोगे तो कोस थीटा आपकी वैल्यू दे देगा। कोस थीटा कितना हो जाएगा, root two plus one sine theta हो जाएगा, ठीक है। और साइन थीटा को उधर रखेंगे, साइन थीटा को इधर लाएंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, अपॉन में वन, ये आपका टेन थीटा हो जाएगा, टेन थीटा, ठीक है, ओके। तो आपने क्या बताना है, cos square plus sine square theta बताना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, वही इस तरीके से तो नहीं होगा ये क्वेश्चन सॉल्व, तो अगला तरीका देखते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, दोनों तरफ स्क्वायर लगा देता हूँ, स्क्वायर लगा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मुझे क्या आया, तो यहाँ से cos square theta plus sine square theta minus में two sine theta cos theta is equal to two into sine square theta मुझे यहाँ पर मिला है। तो यहाँ पर तो मैं क्या करता हूँ, वन आ जाएगा, ठीक है। तो वन माइनस, तो वन को उधर ले जाएंगे तो minus two sine theta cos theta is equal to two sine square theta, और ये आपका कितना आ जाएगा, माइनस का वन आ जाएगा, ठीक है। तो भाई एक सिंपल तरीका और है मेरे पास, तो मैं क्या करता हूँ, कुछ नहीं करना, मैं करता हूँ इसको x मान लेता हूँ और दोनों साइड यहाँ पर भी स्क्वायर लगा देता हूँ। तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, cos square theta plus sine square theta, okay, minus में प्लस में two sine theta cos theta is equal to x square हो जाएगा, ठीक है। बस कुछ नहीं करना, दोनों का यहाँ पर दोनों का सोल्व करना है, दोनों को ऐड करना है, तो ये तो क्या क्या पूरा कट जाएगा ये तो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, two cos square theta plus मतलब cos square plus sine square कितना हो जाएगा वन, तो इधर भी वन, तो कितना आया टू आया। यहाँ से कुछ नहीं मिला, उधर से क्या मिला टू साइन स्क्वायर थीटा और प्लस में एक्स स्क्वायर थीटा, तो एक्स स्क्वायर को उधर भेजते हैं, एक्स स्क्वायर को उधर भेजेंगे, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर को जैसे सॉरी जैसे इधर भेजा तो मैंने क्या किया, टू साइन स्क्वायर थीटा और माइनस में टू सॉरी भाई, तो यहाँ से two minus two sine square theta हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से टू कॉमन लिया और one minus sine square theta और two into cos square theta हो जाएगा। एक स्क्वायर से स्क्वायर रूट हटाओ तो ये हट जाएगा और यहाँ पर ये आपका राइट आंसर दे देगा। सॉरी बहुत लंबा क्वेश्चन को खींचा मैंने इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, आसान क्वेश्चन था, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं था, फिर भी पता नहीं इतना लंबा क्यों चला गया। तो find the radius of side of triangle दे रहा है पाँच बारह तेरह। जैसे आपको ट्रिपलेट याद है तो ये ट्रिपलेट है तो ये 90 डिग्री का ट्रायंगल बनाएगा। पेरीमीटर नब्बे है तो इसका एरिया कितना होगा, तो इसका एरिया कितना होता है base into height one by two के साथ, तो वन बाई टू बेस कितना है पाँच, हाइट कितना बारह, चाहे आप इसको चेंज कर सकते हो, दो से आपका कटेगा छः, तो तीस आ जाएगा। तो तीस के मल्टीपल में होना चाहिए, सारे तीस के मल्टीपल में है। अब पेरीमीटर और चेक कर लीजिए, पेरीमीटर क्या होता है, इन तीनों का सम होता है, पाँच और बारह सत्रह, सत्रह और तेरह तीस हो जाएगा, ठीक है। तीस की वैल्यू नब्बे है तो कितने से मल्टीप्लाई किया, तीस से, तीन से, तो तीन से इस तरह भी करेंगे, तीन से इधर भी करेंगे तो और कितना हो जाएगा, तीस गुना नौ हो जाएगा, दो सौ सत्तर आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ परसेंटेज में मार्किंग दी गई है, तो what is the ratio of central angle of math and science. Math बीस परसेंट के साथ है और साइंस कितना है तेईस परसेंट के साथ। इनका रेशियो बताना सिंपल सा है, दो इस टू थ्री आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। क्या बोला कि what is the total number of failed candidate in CTD. तो ये पासिंग है, ये फेल है, तो डी में सिक्स का हमें बताना है, ठीक है। और नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, टू पॉइंट थ्री फोर, तो टू पॉइंट थ्री फोर क्या है, टोटल है, दस है, दस की वैल्यू कितनी है टू पॉइंट थ्री फोर, और हमने कितने की निकालनी, सिक्स की निकालनी है। तो सिक्स की निकालते हैं तो, तो दस बटे दो पॉइंट थ्री फोर इंटू में छः आपका आ जाएगा। ओके, सॉरी उल्टा लिख दिया भाई, two point three five upon में फाइव है भाई यहाँ डी में, अपॉन में क्या है टेन इंटू में सिक्स आपने निकालना है। तो करिए सोल्व इसको, तो एक डेसिमल और आ जाएगा आगे, तो यहाँ पर डेसिमल आ जाएगा, बाकी देख लीजिए। तो छह दूनी बारह, वन पॉइंट टू के लगभग जाएगा, वन पॉइंट थ्री हो सकता है, वन पॉइंट फोर हो सकता है, तो ठीक है, तो ये आपका वन पॉइंट फोर हो जाएगा। बाकी आप कैलकुलेशन करके देख लीजिए, टू फाइव नहीं होगा क्योंकि आप कैलकुलेशन करके चेक करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं।
बोला कि दो सर्कल है जिसकी रेडियस तेरह पंद्रह है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं ए बी पर, कॉमन कॉर्ड की लेंथ इतनी है, तो डिस्टेंस बिटवीन their centres हमें बताना है कि इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी। तो भाई देखो कि दो सर्कल हैं इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, कहाँ पर, इसका सेंटर ए है और इसका सेंटर बी है, तो यहाँ पर आपका ये पॉइंट आ गया, तो ये डिस्टेंस हमें बतानी है, राइट। तो यहाँ से आप चेक करोगे तो एक की तेरह है, एक की पंद्रह है, ओके। तो आपको क्या लेंथ बतानी है, आपको ये वाली लेंथ बतानी है, ये आपने लेंथ बतानी है, तो ये 90 डिग्री हो गया, ठीक है। और अगर ये तेरह है तो common chord, sorry common chord तो हमें दे रखी है, तो ये आपके सिक्स दे दिया ऊपर, तो सिक्स दे दिया, तो आपने कितने निकालना है ये वाला, तो ये वाला कितना आ जाएगा, रूट एक सौ उनहत्तर माइनस छत्तीस, तो ये आपको कितना आ जाएगा, एक सौ तैंतीस आ जाएगा। एक सौ तैंतीस प्लस आगे ये जो होगा स्क्वायर रूट के अंदर कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस में से छत्तीस अगर आप माइनस करोगे, दो सौ पच्चीस में से अगर छत्तीस माइनस करोगे वन एट्टी नाइन आपका आ जाएगा, ओके। तो ये आपका आंसर होगा। तो आप देखिए एक सौ तैंतीस और एक सौ नवासी कहाँ दे रखे, लास्ट ऑप्शन में दे रखे, और ये आपका राइट आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बार ग्राफ दे रखा है और डिवीजन फर्स्ट सेकंड थर्ड दे रखी है, तो देखते हैं क्या पूछा है। Percentage of students who pass in second division in the year 2010। 2010 में क्या बताना है हमें, सेकंड डिवीजन के बताना है 60 बच्चे हैं, ठीक है। तो देखो ग्रीन लाइन है, ओके। तो किस चीज का ग्राफ है, 2008 9 10 का, ओके। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं, तो यहाँ पर सेकंड डिवीजन में कितने हैं भाई, 60 का बताना, तो मतलब यहाँ का बताना, ये देखो 60 दे रखे हैं इन्होंने, ओके। तो 60 का बताना टोटल में से परसेंटेज में बताना है, तो ये देखो टोटल कितने हो गए, 200 हो गए, कितने 200 में से कितने का बताना, 60 का, ठीक है। और इनटू में क्या करोगे, 100 परसेंटेज के लिए, ठीक है। परसेंटेज, हाँ परसेंटेज ही पूछा आपसे क्वेश्चन में, तो डबल जीरो से डबल जीरो कट करो, दो से आपका 30 हो जाएगा, 30% बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि दो नंबर है जिसका रेशियो पाँच इस टू थ्री है, डिफरेंस बिटवीन इन दोनों नंबर के बीच में इतना है, तो स्मॉलर नंबर हमें बताना है। स्मॉलर के अनुसार 3 है, 3 का डिविजिबिलिटी तक लगा दो तो ये आपका 3 से डिवाइड नहीं होगा, 6 और 8 14 ये भी नहीं होता, 3 और 4 7 ये भी नहीं होगा, 5 और 1 6, ये आपका राइट आंसर दे देगा। बाकी आपने कुछ नहीं करना, 5 और 3 का डिफरेंस 2 है, 2 की वैल्यू 34 के बराबर है, ठीक है, ओके। तो यहाँ से आप कैलकुलेशन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं।
बोला कि radius of ends of frustum of solid right circular cone 45 है, हाई है और 28 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो फ्रस्टम कैसा होता है, कुछ इस तरह से होता है। तो यहाँ पर ये फ्रस्टम है, इनके बीच की डिस्टेंस आपको 45 दे रखी है। ये आपका 28 से ऊपर, नीचे कितना है 7 है, नीचे कितना है 7 है। इफ फ्रस्टम इज मेल्ट, इसको पिघला दिया गया, रिकंस्ट्रक्ट किया गया solid circular right circular cylinder में, जिसकी रेडियस और बेस कितना दे रखा है, 3 और 5 का रेशियो दे रखा है। Curve surface area of cylinder हमें निकालना है। तो मैं आपको सीधा सिंपल बताता हूँ, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं भी है तो आप ये याद रखो कि पाई का यूज होता है जो भी गोल चीज होती है, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम जो होता है सिलेंडर का volume, sorry curved surface area निकालना है, तो टू पाई आर और R plus H, sorry two pi R H हो जाएगा कर्व्ड सरफेस एरिया इसका। तो पाई कितना बाईस बटे सात, बाईस को चेक करिए ग्यारह, ग्यारह के मल्टीपल में होना चाहिए ये। तो ग्यारह के मल्टीपल रूल क्या कहता है, अल्टरनेट नंबर्स का सम और उनका डिफरेंस करोगे तो जीरो या जीरो से कम आना, जीरो या ग्यारह के टेबल में आना चाहिए। और चार और आठ कितना हो जाएगा बारह, बारह में से पाँच गया सात, ये नहीं होगा। चार और एक पाँच, पाँच और छः, पाँच में से छः गया एक नहीं होगा। चार चार आठ, आठ में से छः गया कितना हो गया दो, ये भी नहीं होगा। चार और दो छः, छः में से छः गया जीरो, ये आपका राइट आंसर दे देगा। बाकी आपको फॉर्मूला दे दिया, सॉल्व कर सकते हैं, कुछ नहीं करना। पहले तो आपने क्या करना है, इसका वॉल्यूम जो कि one by three pi R square minus small R into H होता है, जो कि पिघला कर सिलेंडर बनाया गया, पिघला कर सिलेंडर बनाया गया तो पाई आर स्क्वायर एच बनाया गया, ठीक है। तो इसकी हाइट हमें निकालनी है, ओके। इसकी हाइट और रेडियस दे रखे हैं, इसका रेडियस और इसका रेडियस और हाइट का रेशियो दे रखा है। तो रेडियस और हाइट निकालनी है वॉल्यूम की, फिर आपने निकालना क्या है, टू पाई आर एच निकालना है, आपका आंसर दे देगा, ठीक है। बोला कि एक मैन रन करता चालीस किलोमीटर, टाइम टेकन ले रहा है दस किलोमीटर के लिए, twice the time taken by him in the second ten kilometre. Okay, the time taken in third ten kilometre is half of the time taken for ten kilometre, मतलब दस दस किलोमीटर के चार चक्कर लगा रहा है ये, ठीक है। Time taken in fourth ten kilometre is equal to the time taken in first ten kilometre. If the speed of first ten kilometre is forty, ये लो इसने दे भी दिया, फोर्टी किलोमीटर पर आवर है स्पीड है, ओके। तो टाइम हमें बत-, बताना है, तो कोई नहीं, टाइम यहाँ निकालते हैं। तो टाइम कितना हो जाएगा one by four, okay right.
तो इसका वन बाई फोर आवर हो जाएगा, इसका भी वन बाई फोर आवर हो जाएगा। What is the average speed of forty kilometre, forty kilometre की एवरेज स्पीड आपने निकालनी है। तो चलो देखते हैं। टाइम टेकन लिया गया फर्स्ट टेन का ट्वाइस ज्यादा लिया गया सेकंड से, तो ट्वाइस ज्यादा लिया गया तो वो सेकंड से, तो क्या होगा इसका आधा होगा, तो वन बाई एट यहाँ पर लगाया गया, ठीक है। और time taken ten kilometre half लिया गया है किससे, फोर्थ के, फोर्थ से हाफ कितना हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। ये आपसे पूछ-, पूछा गया है। तो यहाँ से तो स्पीड कितनी है, चालीस, ठीक है। अरे दे तो दिया इन्होंने, टोटल ओवरऑल डिस्टेंस अपॉन में टोटल ओवरऑल टाइम आपका आंसर दे देगा। तो ऊपर तो कितना है चालीस है, नीचे कितना आ जाएगा एट एलसीएम आ जाएगा, और दो प्लस एक प्लस एक प्लस दो, तो यहाँ से आपका कितना आ गया चालीस बटे ये दो दो छह बटे आठ, तो तीन ये चार, तो चार को ऊपर लोगे तो चार गुना चार और मैं तीन, एक सौ साठ बटे तीन आपका टोटल एवरेज स्पीड आ गई, ठीक है। आसान क्वेश्चन दिए गए, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन यहाँ पर नहीं बनाया गया है। तो बोला कि टेन स्क्वायर थीटा अगर प्लस टेन फोर थीटा करोगे तो टेन स्क्वायर थीटा को अगर मैं कॉमन ले तो अंदर कितना one plus tan square theta आया, ठीक है। टेन स्क्वायर थीटा और इंटू में सेक स्क्वायर थीटा ही अपना यहाँ पर बना है। अब मैं टेन स्क्वायर थीटा को चेंज करता हूँ तो कितना चेंज होगा, sec square theta minus one into में सेक स्क्वायर थीटा बना है, ठीक है। तो सोल्व कर दीजिए, sec four theta minus sec square theta आपका आंसर दे दीजिए। कुछ नहीं किया, फॉर्मूला लगाया है, बस सिंपल सा फॉर्मूला लगाया है एक, sec square theta minus tan square theta कितना होता है, वन होता है। बस इस फॉर्मूले पे मैंने इस क्वेश्चन को सोल्व किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला कि हाइपोटेनियस राइट एंगल ट्रायंगल का ट्वेंटी नाइन है और दोनों साइड का सम कितना इकतालीस है, तो difference between other two side, उनके दोनों साइड का डिफरेंस हमें बताना है। तो अगर आपने ट्रिपलेट याद किए होगे तो ट्वेंटी नाइन का ट्रिपलेट किसके साथ होता है, ट्वेंटी नाइन के साथ बीस और इक्कीस का ट्रिपलेट होता है, ठीक है। अगर आपने याद किया है, अगर याद नहीं किया तो आपने क्या सॉल्व करना पड़ेगा कि फोर्टी वन को अगर मैं मान लो एक्स एक साइड हो जाएगी, दूसरी side x, sorry forty one minus x हो जाएगा, और इनका स्क्वायर प्लस कर दो, प्लस करो और इसके ट्वेंटी नाइन स्क्वायर के बराबर लगा दो, ये आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है। वैसे बीस और इक्कीस आएगा। बोला कि इन दोनों साइड दोनों साइड का डिफरेंस कितना होगा, वन होगा, तो वन आपका राइट आंसर दे देगा, ठीक है।
बोला कि दो नंबर are in ratio तीन और चार में दो नंबर का रेशियो है, सिर्फ एलसीएम का प्रोडक्ट इतना दे रखा है, सम ऑफ द नंबर बताने हैं। तो यहाँ पर सम ऑफ द नंबर बताने हैं तो इसका मतलब सात हो जाएगा। सात का मल्टीपल आपने बताना है, ये नहीं होगा सात से, ये नहीं होगा सात से, ये नहीं होगा, ये आपका राइट आंसर दे देगा। बाकी ये दो तरह के क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ पहले किसी को क्वेश्चन में, तो आप वहां जाके चेक कर सकते हैं हमें किस तरह सॉल्व करना होगा इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजेश इन्वेस्ट करता है दस हजार रुपये टू डिफरेंट इन्वेस्टिंग स्कीम में। ए सिंपल इंटरेस्ट लेता है आठ और दस percent, A B total interest earn करता है दो साल के बाद सोलह सौ अस्सी, तो अमाउंट इन्वेस्टेड बाय ए कितना होगा। चलो ए का निकालते हैं, तो ए का हम निकाल लेते हैं कितना, एक्स। सिंपल इंटरेस्ट है दो साल के लिए, दोनों का सेम है, तो इसका प्रिंसिपल हम एक्स मान लेते हैं। और टाइम कितना दे रखा दोनों के लिए टू, और इसका रेट कितना दे रखा आठ परसेंट, तो आठ बटे सौ हो जाए इधर डिफरेंट। ओके, दोनों से एस आई प्राप्त किया है तो दोनों के एस आई हम ले लेंगे। तो एक ये आपका टाइम आया इंटू में हैंड कितना है दस हजार माइनस में एक्स, क्योंकि एक्स हमने उसको दे दिया, इंटू में दस परसेंट, दस बाई सौ, टोटल के नीचे सौ होगा और इसको हम कवर कर देंगे, तो वन बाई टेन यहाँ से आया। और कितना दे रखा सोलह सौ अस्सी आपको दे रखा है। आठ से कट करो चार से, चार दूनी पच्चीस। अगर मैं इसको सिंपल तरीके से सोल्व करूँ तो बेटर रहेगा ना अपने लिए। तो सिंपल तरीके से यही रहेगा कि हम इसको थोड़ा अलग तरीके से करते हैं। ओके, तो दो मैंने कॉमन ले लिया। ओके, और यहाँ पर टेन बाई हंड्रेड ही रहने देते हैं, कुछ हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो दो कॉमन ले लिया, तो दो से आप कट करोगे कितना होगा, दो आठ है, चार दो आठ, आठ, आठ हजार, सॉरी आठ सौ चालीस रुपये आपका आ जाएगा। और अब सोल्व करोगे तो ये आपका एट एक्स बनेगा, प्लस में दस हजार के साथ दस के मल्टीप्लाई करोगे ये आ जाएगा माइनस में दस एक्स इज इक्वल टू आठ सौ चालीस, और सौ कॉमन गया तो इधर मल्टीपल होके इतना आ गया। तो minus two x is equal to चौरासी हजार और माइनस का एक लाख इधर आया, तो माइनस का two x is equal to कितना दे देगा भाई आपको, माइनस का सोलह हजार दे देगा। और माइनस से माइनस कट करो, टू से कट करोगे आठ हजार, आठ हजार आपका राइट आंसर दे देगा। एक्स की वैल्यू हमें निकालनी थी, स्कीम ए में हमने कितना रुपए लगाए थे, ए एक्स रुपए लगाए थे, और एक्स की वैल्यू आपको दे दी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बयालीस छत्तीस पैंतीस फर्स्ट थ्री टर्म्स है प्रोपोर्शन में, तो फोर्थ टर्म आपको निकालनी है। तो भाई फर्स्ट थ्री टर्म आपको दिया गया तो बयालीस छत्तीस और पैंतीस आपने ये टर्म निकालनी है। तो आप देखिए इन दोनों की मल्टीप्लाई करिए, पैंतीस छिक्के कितना होता है, पैंतीस छिक्के होता है आपका दो सौ दस जीरो इक्कीस, पैंतीस ती आपका होता है एक सौ पाँच, एक सौ पाँच और इक्कीस कितना हो जाएगा छः और दो और एक कितना हो जाएगा, बटे बयालीस कर लीजिए, बयालीस से कट करो तो आपका तीस आंसर दे देगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि प्राइस आइटम इंक्रीज किया गया सत्तर परसेंट एंड अलो किया स्कीम डिस्काउंट पाँच परसेंट और बीस परसेंट एमपी पर। ठीक है, प्राइस को इंक्रीज किया इतना और डिस्काउंट दिया पाँच और बीस एमपी पर, और cash additional discount if price is based in cash, और एक और डिस्काउंट दिया गया बीस परसेंट का, तो what is gain percent, आपको गेन परसेंट आपको बताना है। तो भाई देखो प्राइस को इंक्रीज किया गया सत्तर परसेंट, तो मान लो कोई चीज सौ रुपए की थी, ठीक है, सत्तर परसेंट इंक्रीज कर दिया तो एक सौ सत्तर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या ले रहे हैं, एमपी ले रहे हैं। ओके, तो पहले जो था फिर सीपी ले रहे हैं, तो पहले एम एमपी ओरिजिनल वाला और एमपी न्यू वाला ले रहे हैं। तो दस सत्तर परसेंट का फ्रैक्शन अगर आप देखोगे सात बटे दस होता है, तो दस से सात चला गया सत्रह हो गया। ठीक, और यहाँ पर डिस्काउंट दिया तो डिस्काउंट क्या होता है, कम होता है। पहले तो पाँच परसेंट का, तो पाँच परसेंट कितना, तो वन बाई ट्वेंटी, बीस में से कितना हो गया, नौ हो गया, सॉरी उन्नीस हो गया, एक कम हुआ है। आगे बीस परसेंट, बीस परसेंट कितना होता है, वन बाई फाइव होता है, वन बाई फाइव मतलब पाँच से चार हो गया। ओके, अगर वो कैश देता है तो बीस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मतलब वन बाई फाइव, इधर भी फाइव बाई कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ठीक है, सोलह हो गया। तो चार से कट करोगे तो आपका ये पाँच आ जाएगा, दो से कट करोगे ये दो, ये आपका पाँच। तो यहाँ पर आप देखोगे पाँच की पावर फोर छह सौ पच्चीस हो गया, और अब कितना हो गया, उन्नीस दूनी अड़तीस और सत्रह दूनी सत्रह गुना अड़तीस करोगे सत्रह आठ एक सौ छत्तीस होता है, सत्रह तीन सत्रह तीन इक्यावन और इक्यावन और तेरह कितना हो जाएगा, चौसठ हो जाएगा, सॉरी ये छत्तीस हो जाएगा, छः छः और ये चार। आप देखो कितना इंक्रीज हुआ, इक्कीस इंक्रीज हुआ है, कितने में से, छह सौ पच्चीस में से। बस आपको इसको सोल्व करना है, तो पच्चीस से कट करो पच्चीस, पच्चीस से कट करो चार, यहाँ से चौरासी बटे पच्चीस हो जाएगा, और कितना हो जाएगा, पच्चीस तीन पिचहत्तर, ओके तीन पॉइंट समथिंग जाएगा, तीन पॉइंट तीन मतलब दो है, तो यहाँ पर देखिए नौ और जीरो, थ्री पॉइंट थ्री जाएगा, तो ये आपका कट, ये कट, ये भी कट हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर। बाकी पूरे कैलकुलेशन आप खुद करने की ट्राई करें। बोला कि जोनाथन जो है बोरो करता है तीन साल में, तीन साल पहले दस percent interest per annum compound annually पाँच साल के लिए, ठीक है। Amount to be paid at the end of period इतना आ जाएगा, मतलब टोटल अमाउंट इतनी पे कर दी गई है। No pre payment penalty and Jonathan and receive some bonus payment now which he has decided to clear his debt. How much does Jonathan have to pay now to clear his debt? तो अभी भी कितना पे करना पड़ेगा, मतलब तीन साल पहले दस परसेंट का लिया, लेकिन पाँच साल तक उन्होंने इतना पे कर दिया, तो अभी भी कुछ पेमेंट बाकी है। तो हम देखते हैं कितना पेमेंट वो करेगा। तो भाई देखो क्या सिस्टम है, तो आपने अगर याद किया अगर दस परसेंट का, दस परसेंट पे क्या होता है कि अगर दस परसेंट को अगर हम कंपाउंड एनुअली टू दो साल के लिए दें तो एस एस आई कितना होता है, टू पॉइंट वन परसेंट होता है एस आई, ठीक है। अगर ये तीन साल के लिए दिए तो thirty three point one percent हो जाएगा। अगर ये चीज अगर हम चार साल के लिए दें, मतलब यहाँ पर जो मैं लिख रहा हूँ वो टाइम लिख रहा हूँ, और चार साल के लिए तो forty six point four one हो जाएगा, ओके। और अगर आप पाँच साल के लिए लो तो पाँच साल के लिए आपका हो जाएगा sixty one point zero five one percent. ये आपको याद रखने पड़ेंगे, ये आपके एस आई होते हैं। तो बोला कि अमाउंट दिया गया, अमाउंट पेड किया गया है इतना, तो यहाँ पर ये आपका एस आई होता है, प्रिंसिपल अपना दस सौ है, तो सौ को ऐड कर दीजिए तो अमाउंट कितना आ गया अपने पास, एक सौ इकसठ point zero five one percent आया, जिसकी वैल्यू इसने दे रखी है one six one zero five one के बराबर। अगर यहाँ से आप तीन जीरो हटाओगे तो उधर भेजोगे तो ये आपका क्या होगा, एक की परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, तो ये आपके कितने आ गए भाई, तो एक हो गया, तो एक हजार आ गया, ठीक है, राइट। और आपने कितने की निकाल ली है, अगर पेमेंट नहीं की गई, जोनाथन रिसीव कर रहा कुछ बोनस अगर वो अभी देगा तो अभी देगा तो वो कितना अपने क्लियर कर पाएगा, तो अभी कितना दे रहा है, तीन साल हुए हैं, तीन साल में कितना देगा ये, तैतीस पॉइंट वन परसेंट देगा, ठीक है। तो अगर एस आई तैतीस, सी आई तैतीस पॉइंट वन है, अमाउंट कितना है सौ है, तो आपका कितना हो जाएगा एक सौ तैतीस पॉइंट वन परसेंट की वैल्यू आपने निकालनी है। तो बस कुछ नहीं करना है, इसके साथ एक हजार के मल्टीप्लाई करा दो, आपका आंसर दे देगा जीरो जीरो एक जीरो यहाँ की डेसिमल के कारण खत्म हो गई, तो आप देखोगे वन थ्री थ्री वन ये आपका राइट आंसर दे देगा। थोड़ा अटपटा सा क्वेश्चन है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, कुछ नहीं किया हमने, सिर्फ रेट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। सॉरी भाई, यहाँ पर आपका जो आएगा ना ठीक है भाई, सारे ठीक है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। बोला कि एरिया ऑफ ट्रायंगल आपने बताना है जिसकी साइड का लेंथ ये दिया गया है। तो आप देखोगे ट्रिपलेट भी यूज किया गया बारह पंद्रह सॉरी बारह और पाँच तेरह का। तो ट्रिपलेट किया गया तो one by two base into height ninety degree बना तो बारह, इस बड़ी हाइट को हम यूज नहीं करेंगे, गुना पाँच, तो दो से आपका छः, छः पाँच तीस, तीस आपका राइट आंसर दे दिया। तो आज की वीडियो में हम पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हर एक क्वेश्चन समझ आएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना रखते हैं, मिलते हैं अपने नए वीडियो में नए एग्जाम के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice day, जय हिंद।